जय श्री कृष्ण। laddu gopal ke bhakt में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि माता पार्वती के गुरु कौन हैं। वैसे तो माता पार्वती आदि शक्ति हैं, महामाया है, महादेवी हैं, उन्हें किसी की भी आवश्यकता नहीं, किंतु उन्होंने मनुष्य रूप में अवतार लेकर कई भाग्यशाली लोगों को ये अवसर दिया कि वह उनके गुरु की भूमिका निभा सकें। साथ ही उन्होंने मनुष्य जाति को ये संदेश भी दिया कि मनुष्य योनि में जन्म लेने के बाद ईश्वर को किस प्रकार से प्राप्त किया जा सकता है। तो चलिए जानते हैं कि माता पार्वती के गुरु कौन हैं। तो इसमें सबसे पहले स्थान पर आते हैं देवाधिदेव Mahadev. क्योंकि माँ पार्वती और Mahadev अर्धनारीश्वर हैं, इसीलिए उनका मन सदैव एक दूसरे से जुड़ा रहता है। इसलिए जब माता पार्वती ने मनुष्य रूप में जन्म लिया तब Mahadev उनके मन द्वारा उनका मार्गदर्शन करते थे। ऐसे में माता पार्वती ने अपने प्रथम गुरु के रूप में Mahadev को ही अपना गुरु स्वीकार किया। दूसरे स्थान पर आते हैं भगवान विष्णु के परम भक्त देवऋषि नारद। कहा जाता है भगवान विष्णु की प्रेरणा से ही नारद मुनि ने माता पार्वती से तपस्या करने को कहा था। तपस्या द्वारा ही वे Mahadev को प्राप्त कर सकती हैं, ऐसी परामर्श देवऋषि नारद द्वारा ही माता पार्वती को मिली थी। इसलिए माता पार्वती ने देवऋषि नारद को अपने गुरु रूप में स्वीकार किया था। इसमें तीसरे स्थान पर आती हैं माता पार्वती की सखी मालिनी। ऐसा कहा जाता है कि भगवान कार्तिकेय के जन्म के बाद भी माँ पार्वती अक्सर उदास ही रहा करती थी, क्योंकि भगवान कार्तिकेय का पालन पोषण कृतिका लोक में होगा। इस निर्णय के बाद माँ पार्वती बहुत उदास हुई और जब भगवान कार्तिकेय माता पार्वती के पास भी आए तब वह युद्ध के लिए अक्सर कैलाश से दूर ही रहते थे। तब माँ पार्वती अक्सर कैलाश पर उदास ही रहती थी। तब माता पार्वती की सखी मालिनी ने उनसे कहा कि वह अपनी शक्तियों द्वारा एक अपना स्वयं का पुत्र का निर्माण कर सकती हैं। तब माता पार्वती ने अपने शरीर की मैल और अपनी शक्तियों से एक बड़े ही सुंदर पुत्र को जन्म दिया, जिसे आज हम भगवान गणेश के रूप में जानते हैं। क्योंकि माता पार्वती को गणेश भगवान पुत्र रूप में प्राप्त हुए, इसलिए माता पार्वती ने अपनी सखी मालिनी को भी अपनी गुरु रूप में स्वीकार किया था। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको माता पार्वती के इन गुरु के बारे में जानकर बहुत ही अच्छा लगा होगा। साथ ही मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा, ताकि मैं इसी तरह की वीडियोस आप तक लाती रहूँ। जय माता दी, जय श्री राम।